देखिए 6.6 क्या कह रहा है, a circular coil of radius 8 centimetre, क्या दिया है, गिवन। क्वेश्चन अपने आप बोलता है, बोलता है या नहीं कि आपने कुछ नोट ही नहीं किया, अगर खुद ही बोलेगा अभी आवाज़ करके। रेडियस कितनी दी हुई है, स्मॉल आर, कैपिटल आर में चूंकि रेजिस्टेंस हो जाता है गलती से, ये दिया 8 centimetre, 8 into ten to power minus two metre. Decimal मत लिखा करिएगा, टेन टू पावर में लिखिएगा, कैलकुलेशन आसान हो जाता है। 20 टर्न्स हैं, नंबर ऑफ टर्न्स इस कॉइल में कितने हैं, 20। कैसे लगेगा हमको नहीं मालूम। 20 turns rotated about the vertical diameter with the angular speed of 50 radian per second, यानी कि एंगुलर स्पीड, एंगुलर फ्रिक्वेंसी जो भी हो कहे, रेडियन पर सेकेंड दिया है। अच्छा इसमें रेडियन नहीं दिया है, यानी ओमेगा दिया है 50 radian per second, omega 50 radian per second. In the uniform horizontal magnetic field, magnetic field दिया है 3 into ten power minus two tesla, magnetic field दिया है 3 into ten power minus two tesla, ये मैग्नेटिक फील्ड दिया हुआ है। If the coil forms, if the coil sorry obtain the maximum and the average EMF induced in the coil, यानी आपको ई मैक्सिमम निकालना है और ई एवरेज निकालना है, ये निकालना है। Induced in the coil, if the coil form the closed loop of resistance 10 ohm, अगर ये कह रहे हैं कि मान लिया रेजिस्टेंस 10 ओम का उसका हो, 10 ओम का रेजिस्टेंस हो, इसीलिए स्मॉल are वहाँ यूज़ किया गया है। तो कैलकुलेट द 10 ओम कहाँ लिखा है, calculate the maximum value of current, I maximum निकालना है, तो I max निकालिएगा। इसके बाद where does this power comes from, calculate the average power loss, power loss आपको निकालना है, वो तो बात की बात है, पहले ज़रा समझते हैं क्या है ये। हम्म, जब एक कॉइल किसी मैग्नेटिक फील्ड में रखी होती है तो उसमें से फ्लक्स पास होता है, उसमें से फ्लक्स पास होता है, तो फ्लक्स, और जब आप रोटेट करते हो उसको तो फ्लक्स चेंज होता है, फ्लक्स चेंज होता है तो एक इंड्यूस्ड ईएमएफ क्रिएट होता है, ठीक है। ई बराबर क्या होता है, D phi B upon D T minus का, तो D by D T of phi B क्या होता है, बी ए कॉस थीटा बोले तो ओमेगा टी, रोटेट हो रहा है ना, अच्छा, आप थीटा को ओमेगा टी कैसे लिख दिया गया? हाँ, once upon a time there was an 11th class, there was angular velocity, the definition was omega is equal to what, theta upon T. याद है? तो वहाँ से थीटा की वैल्यू क्या थी? Omega t. होता क्या है, पुरानी बातें हम लोग धुंधली बातें, मतलब धुंधला धुंधला दिख रहा है तो सब जाला पड़ जाता है 11th का, ठीक है। तो या-, ये आ गया माइनस बी ए। हम प्रूफ बता रहे हैं, आप प्रूफ नहीं करेंगे, ये न्यूमेरिकल में प्रूफ नहीं करना है, आपको डायरेक्ट लिखना है। अच्छा, अगर इसमें एन टर्न्स हैं तो एन भी तो यहाँ पर आएगा, तो यानी एन भी यहाँ आएगा, तो एन बाहर हो जाएगा, माइनस एन बाहर हो गया। अब कॉस ओमेगा टी का डिफ्रेंसिएशन बायोलॉजी वाले डायरेक्ट याद कर ले, माइनस ओमेगा। अच्छा, मैथ वाले चूंकि अभी तक पढ़ चुके हैं डिफ्रेंसिएशन, लेकिन याद नहीं है, सोच रहे होंगे याद तो हमको भी नहीं है। Minus omega sine omega t होता है, तो minus minus plus N B A omega cos sorry sine omega T. समझ में आई बात नहीं आई? अब देखो, कॉइल जब रोटेट कर रही है तो ई की वैल्यू डिपेंड किस पे कर रही है? एन पे तो कर नहीं रही है। Number of turns is fix, magnetic field is fix, area is fix, omega is fix, तो डिपेंड कर रही है टाइम पर, टी पर कर रही है ना। टी बोले तो एंगल पर डिपेंड कर रही है। और साइन की मैक्सिमम वैल्यू क्या होती है? 1। अरे मैं साइन की मैक्सिमम वैल्यू कहाँ पूछा क्या जा रहा है, यानी कि मैक्सिमम वैल्यू जो साइन की है, मैक्सिमम जो साइन ओमेगा टी की वैल्यू आनी है वो आनी है प्लस वन, उसे माइनस वन भी मैक्सिमम ही मानी जाती है नेगेटिव डायरेक्शन में, ठीक है। तो यानी कि ई की जो मैक्सिमम वैल्यू हो जाएगी वो कितनी हो जाएगी? एन बी ए ओमेगा, ठीक है। तो ये मैक्सिमम हो गई वैल्यू। यही आपसे पूछ रहे हैं कि what is the maximum value of E M F. पहुंचिए यहाँ तक। देखिए चूंकि न्यूमेरिकल है तो डिराइव मत करना, we know that the E M F of the coil rotating in the magnetic field is this, लेकिन आप नोट कर लीजिए कहीं से ना, जब आपको अल्टरनेटिंग करंट पढ़ाया जाएगा तो फिर ये दोबारा बताया जाएगा, नोट करिए। तो इसको देखिए, इसको ऊपर लिख लेते हैं। तो आपको ई नॉट निकालना है ना, E naught maximum E M F, N बोले तो आ गया 20, बी बोले तो 3 into ten power minus two, A मतलब पाई आर स्क्वायर, ए क्या होगा पाई, बाद में रखेंगे वैल्यू, ओमेगा को ओमेगा लिखाने दो, अब रखो 20 into three into ten power minus two into अब three point one four into R square बोले तो sixty four into ten power minus four into fifty. क्या आप चाहते हैं कि आपको इसको कैलकुलेशन मल्टीप्लाई करके दिखाया जाए?
हैं, तो इसकी वैल्यू जो आ रही है वो 0.603। अब ये हम मानते हैं कि आप मल्टीप्लाई करना आता है, 603 क्या किलोग्राम लीटर, हाँ वोल्ट। तो ये आपका मैक्सिमम ईएमएफ आ गया, ठीक है। एवरेज बाद में बात करते हैं। अब आपसे मैक्सिमम करंट भी पूछ रहे हैं, I max, तो maximum EMF divided by resistance, तो यानी कि 0.603 अपान आर बोले तो रेजिस्टेंस कितना है 10, तो और एक जीरो चाहिए, 0603 एम्पियर। इस प्रकार से आंसर ठीक नहीं है, आंसर इसको टेन पावर में लिख दीजिएगा, तो लिख दोगे तो कोई कुछ कर भी नहीं लेगा, सही है, नोट करिए इसको।
अगर पाई के फॉर्म में छोड़ दें।
नहीं पाई के फॉर्म में मत छोड़िए, जो नहीं नहीं आप मत छोड़िए, पाई के फॉर्म में केवल एंगुलर चीज जो है उसको छोड़ने की छूट है, और कोई भी पाई की फॉर्म में आप वैल्यू नहीं छोड़ेंगे। अब छोड़ दोगे तो एग्जाम में क्या बिगाड़ लेगा, नहीं बिगाड़ लेगा तो, तो तुम जानो
रिफ्रैक्टिव इंडेक्स में भी ज़्यादा ऐसा होता है, फ्रैक्शनल छोड़ दें लिखते फ्रैक्शनल छोड़ दे तो सही।
हैं क्या मतलब,
रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अगर आंसर आया फ्रैक्शनल तो फ्रैक्शनल छोड़ दो।
क्या मतलब क्या है, जैसे थ्री बाई टू आ रहा है, हाँ तो कोई दिक्कत नहीं है, वो, वो एक अलग चीज़ है।
मतलब रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अगर इसका आता है।
पाई चूंकि ज़्यादातर रोटेशन के लिए बात करता है ना पाई, तो आप पाई के टर्म में अब एंगुलर चीज़ को छोड़िए, इसमें मत छोड़िए, ठीक है, नोट करिए। अब आपसे एवरेज ई पूछ रहा है, एक्चुअली ई डिपेंड किस पे कर रहा है, साइन पर, ओमेगा टी पे कर रहा है ना। तो साइन की मैक्सिमम वैल्यू पहले जीरो होती है, फिर प्लस वन होती है, फिर जीरो होती है, फिर माइनस वन होती है, फिर रोटेशन हो रहा है ना, तो यानी कि साइन की वैल्यू क्या हो रही है, प्लस वन से माइनस वन के बीच वेरी कर रही है, तो एवरेज वैल्यू कितनी हो जाएगी, जीरो। तो जो ई एवरेज है आपका वो कितना होगा, that will be zero, direct आप लिख देंगे, ठीक है। तो ई एवरेज आप जीरो लिख सकते हैं, ठीक है। इसके बाद आपसे कह रहे हैं कि calculate the maximum value of current, calculate the average power loss due to joule heating. Power loss की बात कर रहे हैं, पावर लॉस का फॉर्मूला क्या होता है, power loss half E naught into I naught. अजीब लग रहा है ना, अजीब लग रहा है ना। अभी आप फिलहाल डायरेक्ट फॉर्मूला याद कर लीजिएगा, ठीक है। एक्चुअली में ये थोड़ा सा कैलकुलेट करने में आपको लिखना पड़ेगा, E, E naught sine omega T लिखा था हमने, I naught sine omega T आएगा, अल्टरनेट पढ़ाया जाएगा, और साइन स्क्वायर ओमेगा टी की देखिए जरा सुनिएगा, पावर का फॉर्मूला होता वी इंटू आई, यहाँ वी कौन सा, अल्टरनेट चेंज हो रहा है ना, तो वी की वैल्यू क्या है, V naught sine omega T, ठीक है, और आई की वैल्यू क्या है, I naught sine omega T, तो आएगा V naught into I naught sine square omega T, और साइन स्क्वायर ओमेगा टी की एवरेज वैल्यू हाफ होती है, ठीक है। अभी अभी हम प्रूफ नहीं करने जा रहे हैं, ये जो अल्टरनेटिंग करंट में आपको पढ़ाया जाएगा तो प्रूफ कराया जाएगा कि प्रूफ करें इसको।
Sine square omega t की एवरेज वैल्यू कैसे हाफ होती है समझ लीजिएगा। नहीं अब बता ही दें, क्योंकि अभी हम कहेंगे तो वाजपेयी जी मुंह बनाएंगे, हैं कहाँ से हाफ लिख दिए बड़े आए। नहीं कैसे हुई ना, देखो sine theta, sine two theta, sine कितनों थीटा हो, एंगल कुछ भी चेंज हो रहा हो, मैक्सिमम वैल्यू कितनी होती है प्लस वन, मिनिमम कितनी होती है माइनस वन, एवरेज वैल्यू कितनी होती है जीरो। ठीक है, कॉस थीटा एंगल चाहे जो हो, मैक्सिमम वैल्यू कितनी होती है प्लस और मिनिमम माइनस और एवरेज। और हमने ये बताया भी था कि प्लस वन माइनस वन क्यों होती है। आपको जब केमिस्ट्री उसमें मैथमेटिक्स में आपको जब ट्रिग्नोमेट्री में नहीं इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिकल फंक्शन पढ़ाया गया था, वहाँ डोमेन वगैरह पढ़ाया गया था, तो वहाँ समझाया गया था कि कैसे साइन की वैल्यू होती है, वहाँ हम जाएंगे नहीं। अब यहाँ तो साइन स्क्वायर थीटा हो गया, तो हम करेंगे क्या, हम साइन स्क्वायर थीटा को किस में ब्रेक करेंगे, कॉस टू थीटा में, one minus two sine square theta, इसको इधर ले आओ तो two sine square theta is equal to one minus cos two theta, और जब साइन स्क्वायर निकालोगे तो हाफ आएगा। अब आपको इसकी एवरेज वैल्यू चाहिए, यानी इसकी एवरेज वैल्यू चाहिए। अब इसमें कॉस की क्या हो जाएगी जीरो, तो साइन स्क्वायर की क्या आएगी हाफ, तो इसकी हाफ एवरेज वैल्यू होती है, याद हो जाएगी, फिलहाल तो याद ही कर लीजिए। तो यानी इसकी एवरेज वैल्यू हाफ, तो ये हाफ हो गया आपका, हाफ ई नॉट अभी आप निकाल चुके हैं, कितना निकाला है जीरो पॉइंट सिक्स जीरो थ्री। अच्छा देखिए आई नॉट भी लिख सकते हैं और आप चाहें तो E naught square by R भी लिख सकते हैं, दोनों टर्म में लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आई नॉट भी आप निकाल चुके हैं ना, तो आई नॉट से निकाल लो, चाहे चाहे इससे निकाल लो, इससे निकालना थोड़ा आसान हो, आसान का हो जाएगा, तो उतना ही आएगा। जीरो पॉइंट सिक्स जीरो थ्री का whole square upon ten, calculate कर लो उठा करके कितना आया है जीरो पॉइंट जीरो वन एट। देखो ये वैल्यू हमने वाट पावर है ना, पावर की यूनिट क्या होती है, वाट होती है, ठीक है, नोट करिए। अब कह रहे पावर आ कहाँ से रही है, कहाँ से ताकत आ रही है, इसको रोटेट कोई कर रहा होगा ना, जो रोटेट कर रहा होगा वो वर्क कर रहा होगा। ये रॉड अपने आप तो रोटेट नहीं हो रही होगी ना, कोई एक्सटर्नल एजेंट है जो इस रॉड को रोटेट कर रहा है, तो जो रोटेट कर रहा है वही वर्क कर रहा है, और वही वर्क पावर क्या है, वर्क पर यूनिट टाइम होता है ना, तो वही पावर इसमें डिसिपेट हो रही है, ठीक है। <clears throat> तो ये है क्वेश्चन नंबर 6.6।